Do not work with Indian clients. आपने बहुत बार सुना होगा कि इंडियन क्लाइंट्स के साथ काम मत करो, वो आपको अच्छा पे नहीं करते हैं, ज़्यादा परेशान करते हैं, क्लाइंट्स आपको यू के के यू एस के होने चाहिए, वो आपको बहुत सारा पैसा देंगे। ये टर्म हम लोग जितने भी फ्रीलांसर्स हैं या एजेंसी ओनर्स हैं उन्होंने बहुत लोगों से सुना होगा, ऐसे लोगों से जो पास्ट में काफ़ी सक्सेसफुल हुए हैं या फिर उनके काफ़ी पुराना उनका एक्सपीरियंस है। बट अगर मैं आज आपको अपने एक्सपीरियंस से बताऊँ तो इंडिया is something जिस पर आपको फोकस करना चाहिए, जिसमें आने वाले पाँच साल में बहुत ज़्यादा रिटर्न्स है, बहुत ज़्यादा बिजनेस स्कोप है। इसका मैं सबसे मेन रीज़न आपको अभी वीडियो के स्टार्टिंग में बताने वाला हूँ। मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है, जनरली अभी हम यू एस की मार्केट में भी हमने काम स्टार्ट किया है, हमने फिलीपींस की मार्केट में स्टार्ट किया है, दुबई के मार्केट में। अब वहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो रही है, ज़्यादातर मैंने जो देखा है दुबई की मार्केट में जिनके बिजनेसेस हैं वो अपने डिजिटल मार्केटिंग के प्रोजेक्ट से ज़रूरी नहीं वो इंडिया से करा रहे हो, उनके करने वाले लोग अगर वो कंपनी काफ़ी बड़ी कंपनी है, उनके रेवेन्यूज़ काफ़ी अच्छे हैं, तो आइदर वो दुबई से ही लोगों को हायर करते हैं, दुबई की कोई एजेंसी फ्रीलांसर्स हायर करते हैं, या फिर वो पाकिस्तान, कजाकिस्तान, आसपास के कंट्रीज़ से भी वो लोग हायर करते हैं, राइट। जैसे अभी हम फिलीपींस में काम कर रहे हैं, फिलीपींस में अभी हमारी कुछ पार्टनर एजेंसीज हैं जिनके साथ हम काम करके बी टू बी काम कर रहे हैं, हम उनको वर्क डिलीवर कर रहे हैं कुछ डिजिटल मार्केटिंग एजेंसीज को। बट उनके पास जो प्रोजेक्ट हैं वो बहुत दूर दूर से हैं, वो लाइक वियतनाम से, इंडोनेशिया से वो लोग प्रोजेक्ट्स लेके आते हैं। तो इससे आप क्या समझ रहे हो, जनरली जो बाहर की मार्केट है जैसे कि U S, U K, Philippines, right, Dubai, in markets में पूरे वर्ल्ड की नज़र है। मतलब इंडिया के लोग फ्रीलांसर्स, एजेंसी ओनर्स तो हैं ही वहाँ पे, बाकी के जो फ्रीलांसर्स हैं ना, बाकी के जो एजेंसी ओनर्स हैं, बाकी के जो वर्ल्ड में टॉप टॉप कंट्रीज़ हैं, वहाँ के जो लोग हैं, सबकी नज़र उन कुछ कंट्रीज़ पर है। बट अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो मान के चलिए इंडिया में किसी बिजनेस ओनर को एड्स रन कराने हैं, तो मुझे नहीं लगता है शायद अनटिल अनलेस वो कोई यूनिकॉर्न जैसी कंपनी है वो जाके यू एस, यू के, दुबई यहाँ की फर्म्स को हायर करे। वो चाहेंगे कि अगर वो स्मॉल या मीडियम साइज बिजनेस भी है, राइट, तो वो चाहेंगे कि कोई ऐसा इंडियन बंदा हो, फ्रीलांसर हो जो उनके बिजनेस को मैनेज करे। ये जो मैं बात कर रहा हूँ ये आसपास की कंट्रीज़ में भी लागू होती है, जैसे कि इंडिया, आसपास में बांग्लादेश, पाकिस्तान, ये जो कंट्रीज़ हैं, जो पर्सनली मेरा अभी इंडिया को लेकर रहा है कि इंडिया में अभी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में पाँच सौ मिलियन एक्टिव यूज़र्स हुए हैं इंटरनेट के, राइट। उसके पहले आ, इतना इंटरनेट, जैसे जब से जियो था उसके पहले इतना इंटरनेट पेनिट्रेशन भी नहीं हुआ करता था। अभी जो पर्सनली मैंने एक्सपीरियंस किया है that is something कि अगर आप इंडियन मार्केट को फोकस कर रहे हो, इंडियन मार्केट पे आप अपना पूरा ध्यान लगा रहे हो, आप बहुत ज़्यादा ग्रो कर सकते हो। क्योंकि हमने जनरली इंडियन मार्केट को ही टारगेट किया है, हमारे बाहर के क्लाइंट हैं, बट सबसे ज़्यादा रेवेन्यू, सबसे ज़्यादा प्रॉफिट्स हम लाते हैं, हम इंडियन मार्केट से ही लाते हैं। टॉप वन रीज़न है, हमें यहाँ की जो साइकोलॉजी को समझना काफ़ी आसान होता है in comparison to U S, U K या दुबई का कोई ऐसा बिजनेस। जैसे अभी हम दुबई के बिजनेस फर्म के साथ काम कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि उनको कजाकिस्तान, पोलैंड, फिनलैंड यहाँ यहाँ से लीड्स आएँ। तो हमें हर कंट्री की मार्केट को, साइकोलॉजी को समझना है। बट अगर हम इंडिया में मार्केट कर रहे हैं तो नंबर वन रीज़न, मैं इंडियन हूँ, मैं इस मार्केट को समझता हूँ, मैं इस मार्केट को जान रहा हूँ, यहाँ की थोड़ी कंज्यूमर साइकोलॉजी को समझता हूँ, तो मेरे लिए पर्सनली यहाँ पे एडवर्टाइज़ करना, यहाँ की ऑडियंस को टैप करना ज़्यादा आसान है, उनके हिसाब से landing pages, ad copies create करना ज़्यादा ईजी है। ये number one reason. Second one is जो मार्केटिंग की कॉस्ट है वो काफ़ी कम है। अभी भी आप ऑब्जर्व करोगे जो गूगल एड्स में खास करके ऑप्शंस होते हैं पेमेंट मेथड्स के, ज़्यादातर दुबई या बाहर की कंट्रीज़ में सब में वो पोस्ट पेड ही देते हैं, राइट, कि आपको अपना कार्ड अटैच कर रहे हैं, मंथली वाइज बिलिंग होती है। बट इंडिया में अभी भी जो मैंने ऑब्जर्व किया है, यहाँ पर आप अपना प्रीपेड मेथड पे आप कर सकते हो, राइट। आपको अपने हिसाब से आप बैलेंस ऐड करो, जब और जब तक आपका बैलेंस रहेगा तब तक आपके एड्स चलेंगे। ये एक फैक्टर हो गया। दूसरा फैक्टर, यहाँ पे जो एवरेज सी पी सी है, कॉस्ट पर क्लिक है, वो भी अभी बहुत लो है in comparison to other market. जो बाहर की मार्केट है इस कंट्रीज़ में अभी ज़्यादातर जो कॉस्ट पर क्लिक है वो भी कम है। मतलब अगर आप देखोगे तो जो digital marketing है काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है। एक तो पहली चीज़ ये newspapers, T V ads, paper ads से तो सस्ता है ही है। दूसरी चीज़ बाहर की जो कंट्रीज़ हैं जहाँ पे दुबई, यू एस, यू के, अगर आप ऐड चलाते हो, क्योंकि जनरली मैं आपको ये सब इसलिए बता रहा हूँ कि हम इन सब कंट्रीज़ में ऐड कर चुके हैं, काफ़ी अलग अलग कंट्रीज़ में हम एड्स रन कर चुके हैं, तो जो इंडिया में कॉस्ट पर क्लिक आती है, कस्टमर एक्विजिशन की कॉस्ट आती है, वो काफ़ी लो है in comparison to those markets. तो ये सेकेंड रीज़न है कि क्यों इंडिया में digital marketing अभी और ज़्यादा ग्रो करने वाला है। थर्ड रीज़न is कि जो इंटरनेट पेनिट्रेशन था पहले काफ़ी लो था, अब बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ होता जा रहा है। बट अभी भी अगर आप बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करो तो बहुत ज़्यादा इंडिया की ऐसी पॉपुलेशन है जिसमें अभी इंटरनेट प्रॉपर पेनिट्रेट नहीं हुआ है। इंटरनेट अभी वहाँ आता है बट उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, उतनी सारी चीज़ें नहीं। तो अभी भी इंटरनेट बहुत सारी जगहों में जा रहा है। आ, बहुत सारे ऐसे गाँव हैं, बहुत सारे छोटे छोटे शहर हैं जहाँ पे इंटरनेट अभी बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। और जो कंज्यूमर हैबिट्स है, मतलब पहले आप देखो कि ऑनलाइन लोग कितना शॉपिंग करते थे, राइट, अभी यू पी आई आ गया, ये समथिंग आ गया, तो लोगों की स्पेंडिंग कैपेसिटी बढ़ती जा रही है। इससे क्या होता है, इन सब से मैंने जो आपको एक्सपीरियंस बताया, इन सब के डेटा के बेस पे हम लोगों ने अपने लिए प्लानिंग निकाली है कि हम बाहर के मार्केट में तो काम करेंगे करेंगे, बट हमें एक ऐसा इल्यूजन नहीं अपने माइंड में क्रिएट करना है कि नहीं अगर हमारे पास इंडियन क्लाइंट आ भी रहा है तो हम भी नहीं कहेंगे यार कि हमें नहीं काम करना है आपके साथ, हम तो सिर्फ बाहर के क्लाइंट के साथ काम करते हैं। हमने अपने लिए प्रॉपर डेटा के बेस पे प्लानिंग बनाई है कि according to the this data हमें पाँच साल में हमें इंडियन मार्केट को इतना कैप्चर करना है, इसमें ये ग्रोथ होने वाली है। हाँ, हम बाहर ध्यान देंगे, हम यू एस, यू के, फिलीपींस के क्लाइंट्स हम लाएंगे, काम करेंगे, but that is not something our priority कि हम उसी पे काम करते रहेंगे। अगर हमें इधर का काम आ रहा है तो उसको हम छोड़ देंगे। और मैं आप सबको इस वीडियो के थ्रू यही अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ कि जनरली इस चैनल पे मैं एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ, उन एक्सपीरियंस से बहुत सारे लोगों की हेल्प होती है, बहुत सारे लोग मुझको इंस्टाग्राम पे मैसेज करते हैं, बहुत सारे लोग उससे सीखते हैं। तो इस एक्सपीरियंस के थ्रू मैं भी आपको बता रहा हूँ कि मैंने भी बहुत सुना है, बहुत सारे लोग सजेस्ट करते हैं यार मत काम करो, छोड़ दो। तो आपको छोड़ना नहीं है, क्योंकि मेरी भी आ, बात बहुत सारे ऐसे इंडस्ट्री एक्सपर्ट से हुई है और उसमें से कुछ लोगों ने मुझको प्रॉपर सजेस्ट किया है कि इंडिया is something जहाँ पे आपको बहुत बड़े क्लाइंट्स मिलने वाले हैं, बहुत बड़ी मार्केट होने वाली है। बट एक ही प्रॉब्लम होती है, कई बार हम फ्रीलांसर्स ना छोटे छोटे क्लाइंट्स में फंस जाते हैं। हम चाहते हैं कि यार हम इन क्लाइंट्स को काम दे दें किसी भी तरीके से, हमें उनका काम मिल जाए, तो हम बहुत छोटे छोटे बिजनेस, बहुत छोटे छोटे बजट पे आ जाते हैं। हमें लगता है कि मार्केट ख़राब है, बट कई बार हमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो जाता है। अगर हम अपनी स्ट्रैटेजीज़ को इंप्रूव कर लें और एक्सपीरियंस वर्क पोर्टफोलियो गेन करते जाएं तो कुछ टाइम बाद हम बड़े क्लाइंट्स ला सकते हैं और वो आपको उतना या उससे भी ज़्यादा पे कर सकते हैं जो यू एस ए यू के के बाहर क्लाइंट्स पे करते हैं, राइट। तो मैं आपको इस वीडियो के थ्रू ये बताना चाहता हूँ, the main learning is in a nutshell, अगर मैं इसको कंबाइन करूँ कि बेस्ड ऑन डेटा के बेस पे आप अपने आगे की प्लानिंग क्रिएट करिए कि आपको कितनी मार्केट एक्वायर करनी है, आपको कितने क्लाइंट्स चाहिए पर मंथ, आपको कितना रेवेन्यू ग्रो करना है, आज के पाँच साल या एक साल में आपको कितना रेवेन्यू चाहिए, उसके अकॉर्डिंग आपको पर मंथ कितने क्लाइंट्स चाहिए, आपको इतने प्रोजेक्ट्स अगर मिल रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग आपको कितना टीम चाहिए, कितने लोग चाहिए उस प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट करने के लिए। तो अपनी जो कॉस्ट है, अपने रेवेन्यू, सारी चीज़ें आप निकाल लें। इसके अकॉर्डिंग आप चलिए, ना कि आपको कोई सजेस्ट कर दे तो उसके डेटा के आ, उसके बेस पे, उसकी बातों के बेस पे आप अपने माइंड में एक इल्यूजन क्रिएट करें और जो प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं आप उनको भी छोड़ दें, क्योंकि ऐसी गलतियां मैं कर चुका हूँ, तो आपको ये नहीं करनी है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। और भी आपको इस तरह के वीडियोस चाहिए एक्सपीरियंसेस की, आ, जो पर्सनली मेरे एक्सपीरियंस है, जिनसे मैंने सीखा है, जिससे मेरे कुछ फेलियर्स हुए हैं, अगर आप चाहते हो इस तरह के वीडियोस मैं और क्रिएट करूँ, प्लीज़ कमेंट करके बताना। Thank you so much.